हाय, JEE Mains में क्वेश्चंस रिपीट होने का जो ट्रेंड है वो आज से कुछ 12-13 साल पहले चालू हुआ था और वो जो ट्रेंड है वो अब बिल्कुल फैशन बन चुका है। मल्टीपल पेपर होने की वजह से जो JEE Mains वाले लोग हैं वो मेहनत बिल्कुल नहीं करते, पुराने सालों के सवाल चिपका देते हैं। बच्चों के लिए देखा जाए तो ये बिल्कुल मज़े वाली बात है कि यार पुराने सवाल ही आने लग गए। अब हम लोग जब पेपर दिया करते थे, जो मैंने पेपर दिया था तो मेरे पेपर में एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था जो मैंने पहले देखा हो, और मैं अच्छा स्टूडेंट था मैथमेटिक्स का। उस समय पे देखे हुए सवाल बहुत कम आते थे, इक्का दुक्का आते थे और नहीं आते थे मोस्टली। लेकिन अब जो JEE Mains का ट्रेंड हो गया है उसमें देखे हुए काफ़ी सवाल आते हैं, प्रीवियस ईयर के बहुत सारे सवाल आते हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। अगर मैं जो बातें बताऊंगा आपने उन बातों पे अमल कर लिया और जो रिसोर्सेज मैं भी बताने वाला हूं जहां से रिपीट हो, होते हैं सवाल, उन रिसोर्सेज पे अगर आपने अपनी पकड़ बना ली, उन क्वेश्चंस को अगर अच्छे से सोल्व कर लिया, तो मैं कहता हूं मैथमेटिक्स का पेपर आपको एकदम लल्लू लगने लग जाएगा। JEE Mains वाले ने रिपीट करने की एकदम हद कर रखी है आजकल तो। एक बातें बताने से पहले एक बड़ी मज़ेदार बात बताता हूँ। जो 2021 का JEE Mains का पेपर था उसमें चार अटेम्प्ट थे। तो जेई वालों ने क्या किया, फरवरी अटेम्प्ट में जो क्वेश्चन हैं उन्हीं में से कुछ सवालों को मार्च अटेम्प्ट, अप्रैल अटेम्प्ट में रिपीट करवा दिया। और मार्च अप्रैल अटेम्प्ट के जो क्वेश्चंस थे, मतलब मार्च अप्रैल मई अटेम्प्ट के जो क्वेश्चन थे, फेब से मई वाले जो अटेम्प्ट के क्वेश्चन थे, उनमें से कुछ क्वेश्चन फिर अगस्त अटेम्प्ट में देखने को मिले। मतलब रिपीटेशन तो समझ में आता ही है, लेकिन सेम ईयर में with in a year repetition भी हुआ है। तो 2021 में बड़ा ये देख करके मेरे को लगा कि यार मतलब आपने पहले अटेम्प्ट में जो सवाल पूछे हैं आपने वही कुछ क्वेश्चन अगले अटेम्प्ट में भी डाल दिए, गजब कर दिया। आप जब सारे पेपर्स को उठाओगे और अगर आप अच्छे से ऑब्जर्व करोगे तो कुछ सवाल तो डिट्टो सेम है, ऑप्शन भी नहीं बदले उन्होंने, और कुछ सवाल ऐसे हैं जिनमें हल्का फुल्का बदलाव करके अगले अटेम्प्ट्स में दे दिया। तो यहां से एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात समझ समझ में आती है कि JEE Mains में जो रिसेंट अभी पाँच छह साल के जो पेपर्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। मैं हमेशा कहता हूं कि लास्ट लास्ट फाइव इयर्स के पेपर्स जो है ना वो तो बाय हार्ट एकदम निपटाई दो यार उनको तो आप, है ना, उनमें तो एक एक सवाल पे रिसर्च कर डालो। लास्ट पांच साल के जितने भी पेपर्स हैं उनके ऊपर पूरी रिसर्च कर डालो। और मैं हमेशा कहता हूं कि 2002 से लेकर के 2002 से लेकर के 2002 ऑनवर्ड्स 2002 ऑनवर्ड्स JEE Mains के सारे सवाल आप लोगों को करने चाहिए। जब आप फाइनल में पेपर देने जाओगे तो कुछ सवाल मैं दावे से कह सकता हूं देखे देखे या हो सकता है एक आध सवाल डायरेक्टली भी देखने को मिले आपको। बहुत हेल्प करेंगे क्वेश्चन और एक ट्रेंड आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ इस ट्रेंड से JEE Mains वाले क्वेश्चन पूछते हैं। तो इसलिए बोला जाता है कि पीवाईक्यूज बहुत ज़रूरी हैं और यहाँ पे तो पीवाईक्यूज लाइक बहुत ज़रूरी क्या मतलब हाईली इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। सो 2002 ऑनवर्ड जितने भी एग्जाम्स हैं, जितने भी पेपर्स हैं, उन पेपर्स के यार एक एक सवाल को करें और उसमें क्या बात सिखाई गई है इस पे अमल करें आप, ठीक है। वैसे बता दूं आपको JEE Mains में जो क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, एक तो जेईई एडवांस्ड के सिंगल करेक्ट क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो जेईई एडवांस्ड में जो single correct question previous fifty years में जो आए हैं उन क्वेश्चंस के ऊपर आपकी पूरी मजबूत पकड़ होनी चाहिए। समय भी है, किए भी जा सकते हैं। तो जेईई एडवांस्ड के सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस तो यार एक एक क्वेश्चन एकदम बाय हार्ट आपको आ, पता होना चाहिए। और JEE Mains के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में ये बता चुका हूं कि 2002 ऑनवर्ड्स 2002 ऑनवर्ड्स एक एक क्वेश्चन पे आपकी मास्टरी होनी चाहिए। मेरे को लगता है अगर इन दो रिसोर्सेज पे आपकी मास्टरी है, अगर आपकी मास्टरी इन दो रिसोर्सेज पे है, उसके अलावा आपको थ्योरी अच्छे से आती है, JEE Mains का पेपर फोड़ सकते हो आप। JEE Mains का पेपर आप एकदम फोड़ सकते हो। तो ये JEE Mains का कुछ क्वेश्चंस का रिपीट होने का ट्रेंड चल रहा था, तो मुझे लग, लगा कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, इसलिए मैंने आपको बता दिया। अगर आपको कोई भी चैप्टर बिल्कुल स्क्रैच से जेईई लेवल तक सीखना है तो अपने चैनल के ऊपर हर चैप्टर के बारीक बारीक बातों से शुरू करते हुए बिल्कुल डिटेल्ड वीडियोस हैं जिनसे आप कोई भी एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हो। सर कोई भी एग्ज़ाम का क्या मतलब है? अमेरिका का एग्ज़ाम की बात भी कर रहे हो क्या? अरे नहीं भाई, मैं जेईई एग्ज़ाम्स की बात कर रहा हूँ। JEE Mains के आप मस्त प्रिपरेशन कर सकते हो, जेईई एडवांस्ड को आप फोड़ सकते हो, बोर्ड को तो फोड़ सकते ही हो, बिटसेट को क्रैक कर सकते हो, एनडीए को क्रैक कर सकते हो। किसी भी चैप्टर में अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप वीडियोज़ की हेल्प ले सकते हैं। मैंने अच्छे से प्लेलिस्ट बना रखी है और प्लेलिस्ट तो बनाई रखी है और हर वीडियो के नोट्स भी डिस्क्रिप्शन में मैंने डाले हुए हैं, ऑलमोस्ट डाले हुए हैं, कुछ एक आध के नहीं है वो भी कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। सो अभी के लिए इतना ही, बाय।